हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको होलिवूड की एसी साइंस फिक्षन मूवी जो की दोस्तों इतनी खतरनाक है कि आपकी सोचे भी आगे निकल जाएंगी और इन मूवीयों को देखने का मज़ा ही कुछ अलग है तो दोस्तों इन मूवीयों में आपको प्रत्वी के लोगों के दुवारा बनाया गया एक करत्रिम ग्रह है जिस पर अमीर लोग रहते हैं और प्रत्वी पर रहते हैं गरीब लोग क्योंकि प्रत्वी पर बहुत भीमारियां और गरीबी फैल चुकी है और यहां पॉपुलेशन बहुत ज़्यदा हो चुकी है ले वहाँ एक्सिडेंट हो जाता है जहां कि उस पर रेडियेसन का इफेक्ट हो जाता है और वह next पांस दिन में मरने वाला हो Sounds आएसे में दोस्तों उसके सरीर को ताकतवर बनाने के लिए मिसीन फिट कर दी जाती है और वो इलीजियम जाने के लिए बेताब रहता है क्योंकि वहाँ उसका इलाज हो सकता है क्योंकि इलीजियम पर हर बीमारी का इलाज हो जाता है ऐसे में दोस्तों वो लड़का इलीजियम जा पाता है या नहीं और वहाँ जाने के बाद इलाज करा पाता है या नहीं कुछ खराबी के कारण, कुछ scientist इस Space Station के बाहर आकर इसे ठीक कर रहे होते हैं ऐसे में दोस्तों Space से Debris, यानी की Space में जो कचरा होता है उसे Debris बोलते हैं वो कचरा Space Station से आकर टकरा जाता है और Space Station तबाह हो जाता है और ये विग्यानिक भी अलग-अलग हो जाते हैं इनका आपस में connection नहीं रहता ऐसे में दोस्तों इन में से कौन सा विग्यानिक बच पाता है और किस तरह से ये survive करते हैं यही इस movie में दिखाया गया है नेक्स्ट मूवी है Inception इस movie की सुरुआत होती है सपनों से यानि कि दोस्तों इस movie में पूरा खेल सपनों का ही है किसी आदमी के बिजनिस आइडिया चुराना है तो उसके सपनों में जाकर बिजनिस आइडिया भी चुराया जा सकता है और किसी को कंट्रोल करना है तो उसको सपनों में गुसकर उसे कंट्रोल भी किया जा सकता है इस movie में सपने के अंदर भी सपना होता है यानि कि दोस्तों बहुत ज़दा complicated movie है लेकिन आपको ये बहुत ज़दा पसंद आएगी इसको आपको एक बार जरूर देखना चाहिए नेक्स्ट movie है आई रोबोट इस movie में लीड रोल में विली स्मित है जो कि रोबोट्स को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते दोस्तों रोबोट्स को इस movie में पुलिस का काम भी दिया जाता है और रोबोट्स बहुत सारे काम करते हैं इस movie में ऐसे में विली स्मित का मानना होता है कि रोबोट्स फूचर के लिए खत्रा हो सकते हैं और इनको बिल्कुल भी रोबोट्स पसंद नहीं होते लेकिन आगे जाकर क्या रोबोट साही साबित होते हैं या विली स्मिट साही साबित होते हैं इस मुई में यही दिखाया गया है यह मुई बहुती कमाल की है साइन्स फिक्षन मुई है यह आपको एक बार जरूर देखनी चाहिए इस मुई की सुरुवात होती है प्रत्वी से जहां एलियन आ जाते हैं कहीं दूसरे ग्रह से ऐसे में दोस्तों उन एलियन्स को पहले तो ऐसे ही रखा जाता है नोर्मली इंसानों की तरही लेकिन वो बाद में अजीव-जीव हरकते करने लगते हैं उल्टे सीधे इंसानों को मानने लगते हैं ऐसे में फिर उनको एक एरिया के अंदर बंद कर दिया जाता है जिसे डिस्ट्रिक 9 बोला जाता है और उन एलियन्स की टेकनोलोजी को इंसान सीखने की कोशिस करते हैं औ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और घंटी के बटन को ओल पर सेट कर लो ताकि आने वाले वीडियो की इन्फॉर्मेसन आपको सबसे बहले मिल जाए और इस वीडियो का अपने दोस्तों के शाथ शेयर जरू कर दिना थेंकि दोस्तों मिलते से गले वीडियो में तब तक क जाए टेक केर